नेक्स्ट चीज पर आते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पर जब लोन्स की बात करते हैं तो लोन्स में यह पता ही होगा वर्तमान समय में भारत सरकार की जो लोन्स में जो सबसे बड़ी चिंता का विषय है that is N P A, यानी कि Non Performing Assets, गैर निष्पादित आस्तियां, गैर निष्पादित आस्तियां, एनपीए। एनपीए का मतलब होता है कि बैंक ने कोई लोन सैंक्शन किया, लेकिन अब एक निश्चित समय के बाद उस लोन में इंस्टॉलमेंट्स आनी बंद हो जाए, then after some time the account has been declared as NPA. जब भी किसी बैंक में कोई लोन सैंक्शन किया जाता है, जब तक लोन्स की इंस्टॉलमेंट्स आ रही हैं very good, well and good, लेकिन जब इंस्टॉलमेंट्स आनी बंद हो जाए, यानी कि सिंपल सी बात है, मैंने बताया है लोन्स क्या होते हैं, आपकी असेट्स होते हैं, आपकी आस्तियां होते हैं, आपकी इनकम के सोर्स होते हैं, और अब आपके पास इनकम आनी बंद हो गई, यानी कि अब आपकी जो असेट है पहले वो पर, जब तक उस पर लोन आ रहा है, जब तक इंस्टॉलमेंट्स आ रही है, that is a performing asset, यानी कि आपकी असेट के ऊपर इनकम जनरेट हो रही है, लेकिन अब आपकी जो इनकम है वो जनरेट नहीं हो रही है, यानी कि आपकी असेट ने आपको इनकम देना बंद कर दिया, that is called Non Performing Asset. यानी कि जब किसी लोन में इंस्टॉलमेंट्स आनी बंद हो जाए, then it is called NP, Non Performing Asset. कितने समय के बाद? एक बहुत बड़ा क्वेश्चन, बहुत कॉमन क्वेश्चन जो एग्जाम्स में आता है कि एनपीए कहते किसे हैं। एनपीए का मतलब होता है, पहली कैटेगरी अगर हम लें, if there is no payment of installment और interest thereon for continuous more than 90 days is called NPA. किसी भी ऋण में लगातार 90 दिन से अधिक यदि वापसी नहीं आ रही है या ब्याज की अदायगी नहीं हो रही है, खाता एनपीए कहलाता है। कोई सा भी लोन हो, किसी भी प्रकार का लोन हो, एग्रीकल्चर लोन को छोड़ दिया जाए तो, चाहे होम लोन हो, चाहे वो व्हीकल लोन हो, चाहे वो business लोन हो, चाहे वो सैलरी लोन हो, चाहे वो कोई सा भी लोन हो, यदि किसी भी लोन में 90 दिन से ज्यादा यदि इंस्टॉलमेंट पेंडिंग हो गई, या मान लीजिए उसमें केवल अभी ब्याज चुकाया जाना है और आप 90 दिन से ज्यादा यदि ब्याज भी नहीं चुका रहे हैं, देन बैंक जो है इस खाते को एनपीए घोषित कर देता है। एक चीज ध्यान से समझ लीजिएगा, मैंने लिखवाया है 90 दिन से ज्यादा, मोर देन 90 डेज, 3 महीने नहीं है। कई बार वो क्वेश्चन में क्या करता है, पहला ऑप्शन ही वो 90 डेज के स्थान पर 3 महीने दे देता है। 3 महीने से कोई लेना देना नहीं, यहां पर डेज चलते हैं। यानी कि मान लीजिए यदि किसी लोन की आज इंस्टॉलमेंट ड्यू थी, उसको आज पहली इंस्टॉलमेंट अदा करनी थी और अगले 90 दिन तक यदि उसने जमा नहीं किए पैसे, तो 91वें दिन क्या हो जाएगा, ये खाता क्या कहलाएगा, एनपीए कहलाएगा। That is NPA more than 90 days. ठीक, एक्चुअली होता क्या है इसमें, देख, मैं आपको बता देता हूं। इसके अंतर्गत तीन, एक्चुअली पहले तीन कैटेगरीज आती हैं। पहला आता है यदि किसी ऋण में 30 दिन से ज्यादा इंस्टॉलमेंट जमा ना हुई हो, तब यह खाता एसएमए 1 कहलाता है। अगर मान लीजिए यदि किसी लोन में आज इंस्टॉलमेंट आनी थी और 31 दिन हो गए इंस्टॉलमेंट नहीं आई, तो ये खाता क्या हो जाएगा, एसएमए 1 हो जाएगा। दूसरा, अगर यदि किसी ऋण में 60 दिन से ज्यादा इंस्टॉलमेंट जमा नहीं हुई, तब यह खाता कहलाएगा एसएमए 2। और तीसरा मैंने आपको बता ही दिया, यदि 90 दिन से ज्यादा किसी ऋण में इंस्टॉलमेंट जमा नहीं हुई, तब यह एनपीए घोषित हो जाएगा। चाहे कोई भी रीजन रहा हो, एक्स वाई जेड कुछ भी रीजन हो, आपकी जॉब चली गई, आपका business फेल हो गया, आपने जानबूझकर जमा नहीं की, कुछ भी रीजन हो, आपके घर में कोई समस्या हो गई, doesn't matter, 90 days means 90 days. SMA, SMA का मतलब होता है स्पेशल मेंशन्ड अकाउंट, विशेष खाते, विशेष खाते, यानी कि यहां पर जब 30 दिन से ज्यादा हो जाते हैं तो सिस्टम एक वार्निंग देता है कि अभी पैसा नहीं आ रहा है, कृपया इसकी ध्यान रखिए। अगर ये जल्दी ही एनपीए में ज्यादा आ जाता है, अगर 60 से ज्यादा होते हैं तो वार्निंग को वो और स्ट्रांग बना देता है कि बैंक में वो वार्निंग बताता है बैंक के स्टाफ को कि इस लोन में अब 60 दिन से ज्यादा हो चुके हैं, इंस्टॉलमेंट नहीं आ रही है, इसको ध्यान दीजिए, अदरवाइज नाइन्टी फर्स्ट डे आपका ये अकाउंट जल्दी ही एनपीए में कन्वर्ट हो जाएगा। That is special mentioned account बन जाता है और उसके बाद वो एनपीए में जाता है। अगर बैंक उसको ध्यान से बाहर निकाल लेता है तो ठीक है, नहीं निकाल लेता तो दैट इज एनपीए। ये तो हो गया हमारा एनपीए का एक पार्ट। ये सभी लोनों के लिए है, एग्रीकल्चर लोन्स को छोड़कर। एग्रीकल्चर में भी सेम चीज चलती है, एग्रीकल्चर लोन एनपीए, खेती या कृषि लोन एनपीए। यहां पर चलता है बेस्ड ऑन क्रॉप सीजन, ये चलता है फसल काल के आधार पर, यानी कि अगर कोई फसल ऐसी उग रही है जिसको उगने में ही एक साल चाहिए, तब यहां पर जो होता है, यहां पर क्रॉप सीजन के हिसाब से चलता है। यदि आपने एक क्रॉप सीजन बीत जाने के बाद यदि पेमेंट नहीं करी, then it is S M A one. दो क्रॉप सीजन बीत जाने के बाद आपने इंस्टॉलमेंट नहीं चुकाई, एस एम ए टू। और यदि आपने तीन क्रॉप सीजन बीत जाने के बाद, तीन फसल काल बीत जाने के बाद भी यदि आपने इंस्टॉलमेंट नहीं चुकाई, तब यह बन जाता है एनपीए। अब मान लीजिए कोई फसल ऐसी है जो छह महीने में उगती है, यानी कि छह महीने के बाद अगर इंस्टॉलमेंट नहीं चुकाई गई तो वो एस एम ए वन, एक साल के बाद एस एम ए टू और डेढ़ साल के बाद उसको हम एनपीए कैटेगरी में। हम इस किसी भी अकाउंट को हम एनपीए घोषित करते क्यों हैं? आखिर क्या वजह है कि हम किसी भी अकाउंट को एनपीए घोषित करते हैं?
एनपीए घोषित करने के पीछे एक रीजन होता है। देखिए, जब तक कोई भी अकाउंट में रेगुलर इंस्टॉलमेंट्स आ रही है, चाहे वो होम लोन हो, कोई सा भी लोन हो, तो वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है स्टैंडर्ड असेट, यानी कि उसमें जो इंस्टॉलमेंट्स है वो प्रॉपरली टाइम से सब कुछ आ रहा है। लेकिन यदि अब उसमें बाद में समस्या आ गई, हमने उसको एनपीए घोषित कर दिया, मतलब क्या हो गया कि वहां पर अब इंस्टॉलमेंट रेगुलरली नहीं आ रही है, समय से नहीं आ रही है, यानी कि हाँ, तब उसके बाद उसके ऊपर जो स्टैंडर्ड का क्या बन जाता है, वो सब स्टैंडर्ड बन जाता है, यानी कि खराब कैटेगरी में आ जाता है। तब हमें क्या करना होगा, उसके ऊपर कानूनी कार्यवाहियां करनी होंगी। तो जब तक कोई अकाउंट स्टैंडर्ड असेट है, हम उसके ऊपर कोई कार्यवाही नहीं कर सकते जब तक कि हम उसको सब स्टैंडर्ड कैटेगरी में कन्वर्ट ना कर दें। दैट इज द रीजन कि हम अकाउंट को एनपीए बताते हैं। वो एक खराब कैटेगरी में आ गया है, हमें उससे बाहर आने के लिए अब हमें कोई ना कोई लीगल कार्यवाही करनी पड़ेगी, प्रॉपर्टी को बेचना पड़े या जो कुछ भी करना पड़े वो हम करेंगे। दैट इज एनपीए। इस प्रकार से जो एनपीए है वो आते हैं। एट प्रेजेंट बैंकों में माना जाता है, अगर सरकारी बैंकों की बात करें तो एट प्रेजेंट भारत में जो सरकारी बैंक है उनका जो एनपीए है करीब 10 लाख करोड़ के आसपास का एनपीए है। यानी कि सभी बैंकों ने जो लोन बांटे हुए हैं उसमें से करीब 10 लाख करोड़ के लोन ऐसे हैं जो अब बैड कैटेगरी में आ चुके हैं, यानी कि जो एनपीए है अब बैंक उसमें रिकवरी का प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं। और भारत का वो बैंक जिस बैंक में सबसे अधिक एनपीए है दैट इज SBI. और SBI जो है भारत का पहला बैंक है जिसका एनपीए 2 लाख करोड़ से ज्यादा क्रॉस कर गया। यानी कि करीब अगर हम पिछले कुछ समय पहले की बात करें तो करीब उसका जो एनपीए था करीब 2000 करोड़ के आसपास का था। जो हमारा पहला बैंक जिसने 2 लाख करोड़ से ज्यादा का जो है एनपीए जो है वो उस बैंक में हो चुके हैं। अब एनपीए का अकाउंट जो है वो एनपीए डिक्लेयर हो गया। अब उसको एनपीए से बाहर निकाला कैसे जाए, ये एक और समस्या। अगर हमारे पास सिक्योरिटी अवेलेबल है फिर तो कोई समस्या ही नहीं है, हम सिक्योरिटी को बेच सकते हैं, लीगल प्रोसेस कर सकते हैं और उसके बाद जो है हम अपनी रिकवरीज करके एनपीए से बाहर आ सकते हैं। लेकिन जहां पर हमारे पास पार्शियली सिक्योर्ड लोन है या अनसिक्योर्ड लोन है, वहां तो हमारी समस्या और भी ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन भारत सरकार ने उन लोन्स के लिए जहां पर सिक्योरिटी जो अवेलेबल है वो एक लैंड एंड बिल्डिंग के आधार पर है, यानी कि जहां पर हमारे पास मॉर्टगेज्ड प्रॉपर्टीज हैं, यानी कि हमने लोन दिया है वो लैंड एंड बिल्डिंग के आधार पर दिया है, उसके लिए सरकार ने एक एक्ट बनाया, एक ऐसा एक्ट जिसने भारत को एक बहुत बड़े फायदे दिए बैंकों को, और बैंकों को एनपीएस को कम करने में काफी मदद मिली। That is SARFAESI act 2002, securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act 2002, प्रत्याभूति एवं वित्तीय आस्तियों का पुनर्गठन एवं हित प्रभावी करने का अधिनियम 2002। Securitization and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act 2002, प्रत्याभूति एवं वित्तीय आस्तियों का पुनर्गठन एवं हित प्रभावी करने का अधिनियम 2002। ये बैंकों को दिया गया एक बहुत बड़ा अधिकार था भारत सरकार के द्वारा, जिसके द्वारा यदि बैंक के पास कोई ऐसी सिक्योरिटी अवेलेबल है जो लैंड या बिल्डिंग के रूप में है, तब वहां पर बैंक को कोर्ट जाने की आवश्यकता ही नहीं है। बैंक यदि चाहे तो सरफाइसी एक्ट के अंतर्गत उस प्रॉपर्टी को बेचकर अपना लोन रिकवर कर सकता है। This act is very very effective act जिसने भारत में बैंकों को एक बहुत बड़ी जो सुविधा है वो दिलवाई इसके अंतर्गत। देखने में बहुत बड़ा लगता है, याद रखिएगा, इसकी एक फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फुल फॉर्म जो है एग्जाम्स में बहुत बार पूछी गई है। खासकर क्या करता है, फुल फॉर्म नहीं पूछता है, इसमें से सरफाइसी में से किसी का एस का या आर का या एफ का किसी एक का जो है वो फुल फॉर्म जो है वो पूछ लेता है। चलिए हम इसको आसान कर देते हैं, इसको हम दो भागों में बांट देते हैं। पहला है securitisation and reconstruction of financial asset. पहले हम यहां तक बात करते हैं। देखिए हमने बोला फाइनेंशियल असेट, फाइनेंशियल का मतलब क्या होता है, बैंकों के फाइनेंशियल क्या होते हैं, बैंकों के लोन्स, क्योंकि हम बता ही चुके हूं मैं आपको कि लोन्स जो होते हैं बैंकों के एसेट्स होते हैं, यानी कि फाइनेंशियल तो हो गया बैंक का लोन। सिक्योरिटाइजेशन यानी कि प्रत्याभूति, जो सिक्योरिटी आपने बैंक के पास रखी हुई है और रिकंस्ट्रक्शन यानी कि अगर आप लोन नहीं चुका पा रहे हैं, कुछ समस्या आ गई है, तो आपने लोन को आप रिक्रिएट कर दीजिए। हम आपको कहते हैं कि आप क्या कीजिए, आपके पास जो लोन जो हमने सैंक्शन किया हुआ है आप उसको रिकंस्ट्रक्ट करवा दीजिए और दोबारा से रिपेमेंट स्टार्ट करवा दीजिए। और यदि आपने कुछ नहीं किया तो हम क्या करेंगे, हमारे पास जो सिक्योरिटी अवेलेबल है, आपके जो सिक्योरिटी का अधिकार हमारे पास अवेलेबल है, हम उसको प्रभावी कर देंगे, लागू कर देंगे। और हम जो है हम क्या करेंगे, हम आपकी प्रॉपर्टी को बेचकर अपना लोन रिकवर कर देंगे, इन्फोर्स कर लेंगे, प्रभावी कर लेंगे। हमारा जो हित प्रभावी है उसको हम अपने अंतर्गत जो है लेकर, प्रॉपर्टी को अपने अंतर्गत लेकर हम उसकी नीलामी करवा देंगे और जो लोन है उसको हम क्या करेंगे, रिकवर कर देंगे। That is called SARFAESI act 2002, जो इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट चीज पर आते हैं। अब हम बात करेंगे सरफाइसी एक्ट है क्या, कैसे काम करता है। पहली चीज, सरफाइसी एक्ट उन ऋणों में लागू है जहां लैंड या बिल्डिंग बैंक के पास गिरवी रखी गई है। ये आपने बैंक के पास लैंड या बिल्डिंग जो आपने रखी है ये केवल उसी पर लागू होगा, इसके अलावा किसी अन्य लोन पर लागू नहीं होगा। यहां पर मैं एक चेन बना देता हूं जिससे आपको बहुत ही आसानी हो जाएगी। लैंड सरफाइसी एक्ट उन ऋणों पर लागू है जहां लैंड बिल्डिंग बैंक के पास गिरवी रखी गई है। यदि कोई ऋण वापस नहीं आता तब बैंक उस संपत्ति पर अपना अधिकार करके उसकी नीलामी करवा, यानी कि बैंक क्या करेगा, उसको नीलाम करवा सकता है। बैंक को यह अधिकार है। इसका हम एक चेन बनाते हैं जिससे आपको बहुत ही आसानी समझ में आ जाएगा। पहले क्या होता है, कोई भी जो लोन होता है वो कैसा होता है, स्टैंडर्ड लोन होता है, ठीक। 91 डेज इंस्टॉलमेंट पेंडिंग, 90 दिन से ज्यादा यानी कि 91 दिन हो गए इंस्टॉलमेंट पेंडिंग है, तो अकाउंट कैसा हो जाएगा, एनपीए या सब स्टैंडर्ड हो जाएगा। और जैसे सब स्टैंडर्ड हुआ एक भेजा जाएगा सरफाइसी नोटिस। बैंक एक सरफाइसी नोटिस इश्यू करेगा कि आपका जो लोन है 90 दिन से ज्यादा से इसमें इंस्टॉलमेंट पेंडिंग है, इसलिए वो क्या हो गया है, एनपीए हो गया है। SARFAESI notice 60 days period to adjust overdue और reconstruct the loan. 61st day symbolic possession by the bank and auction process. यानी कि पहले आपका जो लोन था वो स्टैंडर्ड असेट था, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं थी, इंस्टॉलमेंट टाइम से आ रही थी। उसके बाद 90 डेज से आपने पेमेंट नहीं करी तो नाइन्टी फर्स्ट डे क्या हो गया, ये एनपीए में कन्वर्ट हो गया। जैसे ही आपका लोन एनपीए हुआ, बैंक ने क्या किया, एक नोटिस भेजा आपके पास, सरफाइसी नोटिस भेजा कि आपका जो लोन है वो एनपीए हो गया है, आप कृपया करके 60 दिन का समय दिया। यानी कि बैंक ने इसमें 60 दिन का समय आपको 90 दिन तो ऑलरेडी डिले हो चुके थे, यहां पर 60 दिन का पीरियड और दिया कि आपका जो लोन है उसमें जो ओवरड्यू अमाउंट है, जो आपके इंस्टॉलमेंट्स पेंडिंग है, उसको पे करके इस अकाउंट को रेगुलर करवा लीजिए, उस अकाउंट को ठीक कर दीजिए या इस अकाउंट को पुनर्गठित कर दीजिए, रिकंस्ट्रक्ट कर दीजिए। पुनर्गठन का मतलब हो गया कि मान लीजिए आपकी कोई समस्या है, मान लीजिए आपकी नौकरी चली गई या आपका कोई business फेल हो गया या इकोनॉमिक स्लोडाउन के कारण आपके पास अभी पैसा नहीं आ रहा है, कुछ भी रीजन है, बाढ़ आ गई, आपकी जो फसलें हैं वो खराब हो गई या कुछ भी और समस्या है, आप हमारे पास आइए, एक लेटर लिख के दीजिए कि मेरे साथ ये ये समस्या है, मैं अभी इंस्टॉलमेंट चुकाने में असमर्थ हूँ, कृपया मेरी जो रिपेमेंट शेड्यूल है उसको दोबारा से बना दिया जाए और नए से इंस्टॉलमेंट तैयार कर दी जाए। आप हमारे पास आइए, हम आपके लिए ये भी मदद कर सकते हैं। या हो सकता है आपको अपना business स्टार्ट करने के लिए कुछ और पैसा चाहिए हो, हम आपको वो भी दे सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। आपको बस 60 दिन के अंदर ये सब काम करना है और अगर आप नहीं आए तो 61वें दिन हम आपकी प्रॉपर्टी पर अपना कब्जा जमा लेंगे। ये नहीं कि आपको निकाल के बाहर करेंगे, अभी आप अपनी प्रॉपर्टी में रहते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अब प्रॉपर्टी पर से आपके सारे अधिकार समाप्त हो गए। अब हम आपकी प्रॉपर्टी का ऑक्शन प्रोसेस, नीलामी शुरू करेंगे। अब आपकी प्रॉपर्टी का जो है नीलामी का प्रोसेस स्टार्ट होगा। आपकी जो प्रॉपर्टी बेचकर हम अपना लोन जो है वो एडजस्ट करेंगे और जो बाकी जो पैसा बच जाएगा वो आपको वापस दे देंगे, और यदि कम पड़ गया तो आपसे दोबारा से रिकवरी का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। दैट इज सरफाइसी है। और यहां पर बैंक को कोर्ट जाने की आवश्यकता ही नहीं है, ये सारा कुछ आप खुद कर सकते हैं। ये सारा कुछ जो बैंक है अपने आधार पर स्वयं कर सकता है। लेकिन यहां पर भी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं।
SARFAESI act not applicable. SARFAESI act लागू नहीं होता। कहां कहां पर? पहला, एग्रीकल्चर लैंड एंड बिल्डिंग। यदि बैंक के पास जो गिरवी रखी हुई जो प्रॉपर्टी है, चाहे लैंड है चाहे बिल्डिंग है, यदि वो एग्रीकल्चर लैंड है तो बैंक यहां पर सरफाइसी नोटिस जारी नहीं कर सकता। पहली चीज। दूसरा, agriculture land and building. Second, where borrower has paid 80% और मोर लोन अमाउंट। यदि जो बोरोवर है यदि उसने 80% से ज्यादा लोन चुका दिया है तब यह लागू नहीं होगा। नंबर तीन, if the balance outstanding in the loan is up to rupee 1 lakh, यानी कि कोई लोन सैंक्शन किया गया था, अमाउंट ज्यादा थी, लेकिन अब घटकर 1 लाख से कम रह गई, 1 लाख या उससे कम रह गई, तब भी ये एप्लीकेबल नहीं होगा। इन तीन कंडीशंस में हमें क्या करना पड़ेगा? कोर्ट जाना पड़ेगा। कोर्ट का ही जो प्रोसेस है उसको जो है हमें मेंटेन करना पड़ेगा। बिना कोर्ट के प्रोसेस के जो है हम ये काम नहीं कर सकते। दैट इज सरफाइसी एक्ट। तीन जगहों पर जो है ये लागू नहीं हो। ये तो हो गया जहां पर हमारे पास सिक्योरिटी अवेलेबल है, हमने क्या किया, कोर्ट चले गए या सरफाइसी एक्ट एप्लीकेबल कर दिया, काम हो गया। लेकिन यदि कोई ऐसा लोन हो जैसे हमने बोला अनसिक्योर्ड लोन हो, तब क्या किया जाए? अनसिक्योर्ड लोन में जो बैंक है वो लगातार प्रोसेस करता रहता है, आ, अपने स्टाफ को लगातार भेजता रहता है और कभी-कभी कोर्ट केस भी कर सकता है, लेकिन उसमें बैंकों को बहुत ज़्यादा सफलता मिलती नहीं है। यही कारण है कि 2011 में भारत सरकार इसके लिए एक अलग से एक कार्यवाही करने का प्रोसेस स्टार्ट किया गया, क्योंकि जो अनसिक्योर्ड लोन्स हैं उसमें बैंक क्या करता है, लगातार रिकवरी प्रोसेस करता रहता है अपने स्टाफ, यानी कि उनका टाइम भी वेस्ट होता रहता है, पैसा वेस्ट होता रहता है और रिजल्ट फाइनली बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री नहीं रहता है। रिकवरी बहुत ही रेयरेस्ट केस में आती है और आती भी है तो बहुत कम केसेस में रिकवरी आ पाती है। इन्हीं चीजों को समाप्त करने के लिए, कम करने के लिए भारत सरकार एक नई चीज लेकर आई, that is A R Cs, asset recovery कंपनीज। एआरसीज वो कंपनियां हैं जो बैंकों के जो अनसिक्योर्ड लोन्स हैं उन्हें खरीद लेती हैं। ARCs purchases the unsecured loans of the banks on sharing basis and does the recovery process. यानी कि यहां पर एआरसीज क्या करती हैं, बैंकों के जो भी सिक्योरिटीज हैं उनको वो खरीद लेती हैं। बैंकों के साथ सेटलमेंट हुआ शेयरिंग बेस पर कि जो भी रिकवरी आएगी उसका इतना परसेंट बैंक को जाएगा, बाकी जो एआरसी है वो खुद रखेगी या कोई भी और जो प्रोसेस होगा वो अपना सकते हैं। यहां पर बैंक को एक फायदा हो जाता है कि अब रिकवरी प्रोसेस कौन करेगा, एआरसी करेगी। दो फायदे होते हैं। पहला फायदा होता है कि बैंकों के रिकॉर्ड से ये एंट्रीज निकल जाती हैं, यानी कि बैलेंस की जो बैलेंस शीट है वो क्या हो जाती है, साफ सुथरी हो जाती है। और दूसरा प्रोसेस होता है कि रिकवरी के लिए बैंक को अपना स्टाफ को इन्वॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है। अब वो एआरसी जो कंपनीज हैं वो इसके अंतर्गत जो काम करेंगी। और एआरसी की खासियत है, इसमें भारत ने एआरसीज में 100% एफडीआई किया हुआ है, यानी कि विदेशी कंपनियां भी इंडिया में आकर जो है वो एआरसीज में पार्टिसिपेट कर सकती हैं। अपनी एआरसी कंपनीज जो है, कनाडा की कुछ कंपनीज हैं, जर्मनी की कुछ कंपनीज हैं जो इंडिया में आई हुई हैं, जो भारत में एआरसीज के रूप में काम कर रही हैं। लेकिन all clean loans cannot be transferred to ARCs. सभी के सभी जो क्लीन लोन है या अनसिक्योर्ड लोन्स हैं उन्हें हम एआरसीज को ट्रांसफर नहीं कर सकते। यहां पर भी कुछ गाइडलाइंस है, जिसमें सबसे पहली चीज है loans of rupee 10 lakh and above cannot be transferred to ARC, यानी कि 10 लाख या उससे ऊपर के जो क्लीन लोन है वो एआरसीज को ट्रांसफर नहीं किए जा सकते। Number 2, agriculture loan can not be transferred to ARCs.
और जो एग्रीकल्चर लोन है, खेती लोन है, वो भी एआरसीज को ट्रांसफर नहीं किए जा सकते। ये जो थे, ये क्लीन लोन जो है इसके अंतर्गत आते हैं। अब ये तो हो गया एक पूरा का पूरा पार्ट कि किस प्रकार से भारत में लोन्स आए, एनपीए हैं, ये सब चीजें। अभी रिसेंटली यहाँ पर एक टर्म और आता है जो सरकार ने 2018-19 के जब बजट जब अरुण जेटली ने पढ़ा, उसमें उन्होंने एक टर्म का प्रयोग किया बैंकों के लिए, बैड बैंक्स। अभी एक बैड बैंक्स जो है, अभी डिटेल में हम इसके बारे में चर्चा अभी नहीं कर पाते क्योंकि अभी पूरी डिटेल्स जो है इसके बारे में नहीं आई है, लेकिन केवल मैं आपको बेसिक बता देता हूँ क्या है। अभी सरकार बात कर रही है बैड बैंक्स के बारे में। इसको नाम हिंदी में भी इसको बैड बैंक्स ही बोला गया है। What is bad banks? Bad banks वो बैंक्स हैं जो बनाए जाएंगे और जिसमें बैंकों के जो एनपीए है वो इन बैंकों में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। यानी कि बैड बैंक का मतलब ये नहीं है कि जो खराब बैंक होंगे, यानी कि वो बैंक जो लॉस पे चल रहे हैं, जिनका एनपीए जानते हैं, उससे कोई मतलब नहीं। बैड बैंक का मतलब है ऐसा बैंक जो बैंकों के एनपीए को टेक ओवर कर लेगा। बैंकों के जितने भी एनपीए हैं वो यहां पर ट्रांसफर कर दिए जाएंगे और वहां से बैंक जो है, ये बैड बैंक जो है रिकवरी प्रोसेस चलाएगा। यानी कि बैंक, क्योंकि जब बैंक कोई लोन जब एनपीए हो जाता है तो अब बैंकों के लिए बहुत बड़ी समस्या बढ़ जाती है। बैंकों का काम बहुत ज्यादा बढ़ जाता है क्योंकि बैंक को रिकवरी प्रोसेस करना है, बैंक अपना नॉर्मल काम करे या रिकवरी प्रोसेस करे, बहुत सी समस्याएं आती हैं। दैट इज द रीजन कि एक बैड बैंक का एक प्रोसेस स्टार्ट किया जा रहा है, एक बैड बैंक बना दिया जाएगा जहां पर जितने भी बैंकों के जितने भी एनपीए है वो वहां पर ट्रांसफर कर दिए जाएंगे और वहां से जो रिकवरी प्रोसेस है that will be started. That is called bad bank. तो ये था हमारा बैंकों का लोन्स का पार्ट। लोन्स, एनपीए, सरफाइसी क्या है, किस प्रकार से इसके अंतर्गत आते हैं। Thank you very much for today's class.